रामायन के राम सेतू के बारे में तो आप जानते ही होंगे श्री राम की वाना सेना के द्वारा बनाया हुआ ये ब्रिज आज भी मौजूद है हाला कि कई लोग ये साबित करने में लगे हुए थे कि ये सिर्फ एक कुद्रती सन्नचना है लेकिन जबर्दस्ती कुछ साबित करने से वो सच नहीं हो जाता अभी हाल ही में डिस्कवरी ग्रूप के साइन्स चैनल के एक शो में ये बताया गया है कि राम सेतू कोई कुद्रती सन्नचना नहीं है बलकि इसे बनाया गया है राम सेतू का सबसे पहले जिक्र वालमिगी जी की रामायन में किया गया था जिसके मुताबक ये पुल श्री राम की विशाल वानर सेना नहीं बनाया था राम सेतु लगभग 50 किलोमेटर लंबा है जो की तमिल नारु के पंबन धुईब को श्रीलंका के मनार धुईब से जोड़ता है इस पुल के आसपास समुद्र सतह से काफी कम उचा है लगभग 3 से 30 फेट उचा अभी हाल ही में हुए रिसर्च से आर्केलोजिस्ट को यह पता चला कि राम सेतु की जिस मिट्टी की परत के उपर इस पुल के पत्थर है वो करीब 5000 साल पुरानी है जबकि ये पत्थर करीब 7000 साल पुराने है जिसका मतलब है कि ये पत्थर कहीं और से लाकर यहां की समुद्र की मिट्टी की परत के उपर डाले गए है कहते हैं कि 15 सदी तक राम सेतू समुद्र से उचा था और इस पर आराम से चला जा सकता था मंदिरों के रिकॉर्ड्स के मुताबिक 1480 तक ये पुल सता के उपर था जो की बाद में एक बड़े तूफान की वज़ा से पानी के नीचे आ गया राम से तू कोई चमतकार नहीं बलकि हमारे प्राचीन विज्ञान का वो करिश्मा है जिसके सामने आज की टेक्नोलोजी भी कुछ नहीं अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए और हमें नीचे कॉमेंट से बताइए और प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब करने लिए यहां क्लिक करें थांक यू